सबसे पहले BSP सुप्रीमो मायावती जी का बहुत बहुत शुक्रिया, उनके प्रति कृतज्ञता प्रकट करता हूं। और उसके बाद बहुजन समाज पार्टी के वो तमाम National Dastak के दर्शक, बिहार प्रदेश के अध्यक्ष प्रभारी माननीय सांसद रामजी गौतम, श्रीकांत जी, मेधानकर जी और एक एक कार्यकर्ता जिन्होंने लगातार पार्टी से रिक्वेस्ट की, पार्टी को मनाया कि shambhu कुमार सिंह को चुनाव लड़ाया जाए BSP के दम पर, BSP के टिकट पर, BSP के झंडे पर, BSP के हाथी पर। और BSP क्यों जरूरी है वैशाली में, मैं ये आज बहुजन समाज के लोगों को बताऊंगा। आज पूरे देश में आकाश आनंद की चर्चा हो रही है। युवा नेता हैं, फायर ब्रांड नेता हैं और तप कर निकले। आज पूरे देश में BSP सुप्रीमो मायावती जी जिस तरह से यूपी में कम बैक किया है और जिस तरह से ये जो मनुवादी मीडिया कह रहा था कि BSP बी टीम है, BSP खत्म हो गए, उनको करारा जवाब दिया है। और इस बार बिहार में भी मिरेकल होगा। तो मैं आज बात करूंगा बिहार के वैशाली लोकसभा सीट की और वहां हाथी क्यों जरूरी है। दोस्तों, 75 साल से वैशाली में कोई भी दलित पिछड़ा अल्पसंख्यक चुनाव नहीं जीता है और उसकी वजह जानते क्या है? खौफ। वैशाली को खौफ ज़दा बना के रखा गया है। अभी हाल ही में एक दलित समाज के युवा राकेश पासवान की हत्या करवा दी गई और जो आरोपी था वो ओबीसी समाज का था, उसकी भी हत्या हो गई। अब सोचिए, एक बैकवर्ड समाज के नेता, एक दलित समाज के नेता की हत्या हो गई, फायदा कौन ले रहा है? उसी वैशाली में सोचिए किस तरह से इस देश के दलित समाज के आईएएस कृष्णैया जी की हत्या हुई और किस तरह से दोषी आनंद मोहन को बिहार सरकार, जो नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव की सरकार ने छोड़ दिया, उसको लेकर BSP सुप्रीमो मायावती जी ने सवाल उठाए, तमाम बहुजन समाज ने सवाल उठाए। उस सवाल के मुद्दे पर चुनाव लड़ा जा रहा है। वहां से जो indiagathbandhan ने जिसको उम्मीदवार बनाया है, मुन्ना शुक्ला, उस शख्स का जातिवादी वीडियो दुनिया के सामने है। वो शख्स कैमरे पर कहता है कि मैं कानून तोड़ने के लिए ही बना हूं। तो ये खौफ जो है वो सिर्फ हाथी पर चढ़कर इसका मुकाबला किया जा सकता है। वो नारा याद है ना, चढ़ गुंडे की छाती पर बटन दबेगा हाथी पर। तो वैशाली में समाज एकजुट है, दलित पिछड़े किसान अल्पसंख्यक गरीब सब एकजुट हैं और वो इस ये खौफनाक जो ये जो ये जो कहर है जिसमें जातिवाद और बाहुबा बाहुबलियों का जो कॉकटेल है, उसके खिलाफ बहुजन समाज पार्टी, बहुजन समाज के कार्यकर्ता और बहुजन समाज खड़ा है। और जिस तरह से पूरे देश के लोगों ने समर्थन किया है, शुक्रिया आप सब लोगों का, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबको। जय भीम, नमो बुद्धाय, जय संविधान, जय भारत, जय अर्जक।
जय भीम, जय मंडल, जय बिरसा, जय फूले, जय पेरियार। तो बाबा साहेब के आंदोलन वैशाली का चुनाव में महापुरुषों के दम पर, महापुरुषों के, के नाम पर और तमाम बहुजन नेताओं के नाम पर मान्यवर कांशीराम साहब के विचारों पर लड़ने जा रहा हूं। और चार बार यूपी की मुख्यमंत्री रही BSP supremo iron lady Mayawati ji, बहन मायावती जी का जो, जो रसूख है, जो उनका जो कद है और भारतीय राजनीति में जो उनका जो कद है, उसके नाम पर बहुजन समाज के लोग एकजुट हैं। और वैशाली में इस बार बदलाव होगा, वैशाली में इस बार बहुजन, वैशाली में बैकवर्ड फॉरवर्ड की राजनीति है। और BSP सुप्रीमो मायावती जी के जो आशीर्वाद मिला है और बिहार प्रदेश के जो तमाम पदाधिकारी, उन्होंने जिस तरह का समर्थन दिया, और सबसे ज्यादा शुक्रिया बहुजन समाज पार्टी के उन तमाम समर्थकों का, ग्लोबली दुनिया के तमाम हिस्सों से जिस तरह से आपने मुझे अप्रिसिएट किया है, हौसला दिया है, इसलिए मुझे वैशाली में जो खौफजदा लोग हैं उनके साथ खड़े होने का हौसला मिला है। तो बहुत बहुत शुक्रिया। और मैं फिर आपको भरोसा दिला रहा हूं, वैशाली में मिरेकल होगा, वैशाली में हाथी का जलवा होगा। बिना खर्चा के दस दिनों में चौदह तारीख से मैंने कैंपेन शुरू किया है और सोचिए पिछले दस दिनों में हर घर में बहुजन समाज पार्टी का चुनाव चिन्ह हाथी पहले से है, अब उनको लग गया है कि इस बार तो हाथी पर ही चढ़ना है, हाथी की सवारी होगी। तो बहुजन समाज पार्टी जो महापुरुषों के आदर्शों पर चलती है, जो संविधान को अपना मैनिफेस्टो मानती है और जो BSP सुप्रीमो मायावती जी के राजनीतिक अनुभव को पर आधारित है और जो मान्यवर कांशीराम साहब के आंदोलन के त्याग से बनी है और जिसमें युवा नेता फायर ब्रांड आकाश आनंद ने जिस तरह से मोर्चा संभाला है, ये सब कुछ बताता है कि 2024 में इस देश का प्रधानमंत्री साफ-साफ दिखा रहा है कि मिलीजुली सरकार बनेगी और इस देश का प्रधानमंत्री दलित समाज से होगा और कौन होगा ये आपसे छुपा नहीं है। मैं नहीं चाहता हूं कि ये आप लोग कमेंट करके बताएं कि भारत का प्रधानमंत्री कौन बनने जा रहा है। मैं फिर कह रहा हूं, BSP सुप्रीमो मायावती जी ने एक इंटरव्यू में कहा था कि एक दिन मुझे इस देश के प्रधानमंत्री बनने से कोई नहीं रोक सकता है। और सोचिए, इस देश में एक रुपए का इलेक्ट्रल बॉन्ड BSP को नहीं मिलता है, उसके बाद भी समाज के लोगों की मदद से ये पार्टी चल रही है और देश भर में काम कर रही है। BSP सुप्रीमो मायावती जी ने पूरे देश में BSP का जाल बिछा दिया है। पूरे देश में, प्रदेश में, जिला में, प्रखंड में उनके कार्यकर्ता हैं। और जिस तरह से मान्यवर कांशीराम साहब के विचार, मायावती जी के दिशा निर्देशन और फायर ब्रांड आकाश आनंद के नेतृत्व में ये पार्टी अब काम कर रही है। और माननीय रामजी गौतम, अशोक सिद्धार्थ और वो तमाम लोग, करोड़ों लोग, मेधानकर साहब हों, महतो जी हों, तमाम श्रीकांत जी हो, और वो तमाम करोड़ों कार्यकर्ता जो BSP के लिए काम कर रहे हैं, उनकी निष्ठा को सैल्यूट करता हूं।
अपने घर से खाना लाकर, अपने मेहनत की गाढ़ी कमाई से वो पार्टी को सींचते हैं। और एक पत्रकार के तौर पे मैंने BSP को कवर किया है, पिछले 10 सालों में घर घर तक मैंने खबरें पहुंचाई हैं, तो उसका भी, अ, समाज ने है, समाज मुझे सम्मान दे रहा है, आशीर्वाद दे रहा है। तो वैशाली के लोग इस बार तैयार हैं और वैशाली में इस बार तमाम लोग तैयार हैं कि इस बार बहुजन समाज पार्टी के उम्मीदवार shambhu कुमार सिंह पर वो भरोसा दिखा रहे हैं, आशीर्वाद दे रहे हैं। और पार्टी का ये फैसला उन तमाम युवाओं के लिए नजीर साबित होगा जो सोचते हैं कि राजनीति में धन बल और बाहुबल के अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं है। BSP सुप्रीमो मायावती ने जिस तरह का भरोसा जताया है, इससे साफ है कि आने वाले समय में BSP सुप्रीमो मायावती जी के देखरेख में मान्यवर कांशीराम साहब, बाबा साहेब, संत गाडगे, तमाम महापुरुषों के आंदोलन को जिस तरह से आगे बढ़ाया जा रहा है, युवा नेता आकाश आनंद जी के दिशा निर्देशन में ये पार्टी तमाम दलित, पिछड़े, किसान, अल्पसंख्यक, गरीब लोगों को अपने साथ जोड़ेगी और धन बल, बाहुबल को करारा जवाब देगी। तो वैशाली में शानदार रिस्पांस मिल रहा है। देश भर से जिस तरह से आपने समर्थन किया, आप सब लोगों का हाथ जोड़कर शुक्रिया। जय भीम, जय संविधान, जय भारत। और एक बात भरोसा दिला रहा हूं कि अब पार्टी की सेवा अनवरत जारी रहेगी। एक पत्रकार के तौर पे समाज की सेवा की है, अब एक कार्यकर्ता के तौर पे, BSP के कार्यकर्ता के तौर पे पार्टी की सेवा करूंगा। और मैं फिर कह रहा हूं कि ये लड़ाई लंबी है, ये लड़ाई लकीर खींचने की है कि किस तरह से BSP ने एक गरीब परिवार के परि-, पत्रकार पर भरोसा जताया है, उनको मौका दिया है। ये सबूत है कि जो समाज के लिए काम करेगा, जो समाज की आवाज़ बनेगा, BSP में उसका सम्मान है, उसको मौका मिलेगा। तो वैशाली की जनता तैयार है, पूरे देश की नज़र है वैशाली की सीट पर और आपको निराशा हासिल नहीं होगी। हम लोग संवैधानिक तरीके से, संवैधानिक दायरे में रहकर मान्यवर कांशीराम साहब के सपनों को आगे बढ़ाना है। BSP सुप्रीमो मायावती जी के दिशा निर्देशन में और फायर ब्रांड जो युवा नेता आकाश आनंद, उनके रास्ते को जो रास्ता बता रहे हैं उस पर चलते हुए पूरे देश में पार्टी शानदार परफॉर्म करेगी और बिहार में भी इस बार चमत्कार होगा। और प्राचीन गणतंत्र की लिच्छवी वैशाली, भगवान बुद्ध की कर्मस्थली वैशाली, सम्राट अशोक की कर्मस्थली वैशाली, भगवान महावीर की जन्मस्थली वैशाली, लोकतंत्र की जननी वैशाली में इस बार BSP का दबदबा है, हाथी का दबदबा है और हाथी धनबल और बाहुबल को कुचलते हुए चलेगा। तो कमर कस लीजिए साथियों। और दो मई को नामांकन है, आप सब लोगों का स्वागत है उस नामांकन में। संवैधानिक तरीके से उस नामांकन की शुरुआत नामांकन होगा और खबरा से जहां जी कृष्णैया हत्याकांड हुआ है वहां भी माथा टेका जाएगा, उस मिट्टी से आशीर्वाद लिया जाएगा। और मैं फिर कह रहा हूं कि बहुजन समाज के तमाम महापुरुषों, तमाम नेताओं, मान्यवर कांशीराम साहब के आदर्शों, BSP सुप्रीमो मायावती जी के लीडरशिप में, आकाश आनंद जी के नेतृत्व में और तमाम बहुजन समाज के जो सीनियर नेता हैं, जो इस देश भर में हैं, उन सबका आशीर्वाद मिल रहा है। और सबसे बड़ी बात है कि पूरा बहुजन समाज जिस तरह से आशीर्वाद दे रहा है, मैं कृतज्ञ हूँ, कृतज्ञता प्रकट करता हूँ। और मुझे नहीं पता था कि मैंने कम काम किया, जितना काम नहीं किया है समाज उससे ज़्यादा भरोसा जता रहा है। मैं फिर कह रहा हूँ, ये लकीर खींची जाएगी कि बिना धन बल और बिना बाहुबल के समाज के दम पर चुनाव जीता जाएगा। और BSP सुप्रीमो मायावती ने जी ने जिस तरह का ये भरोसा जताया है, पार्टी ने जिस तरह का भरोसा जताया है, इसके लिए मैं जीवन भर कृतज्ञ रहूंगा। जय भीम, जय भारत, जय संविधान, जय वैशाली की जनता। और पूरे बहुजन समाज के जो कार्यकर्ता हैं, बहुजन समाज हैं, दलित, शोषित, पिछड़े, वंचित, गरीब लोग, उन सब के लिए एक नई लकीर खींची जाएगी। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।